Hello my dear learners, आशा करता हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे। मैं हूँ अफजल। दोस्तों, इस सेशन में हम डिस्कस करेंगे जो पेपर 1 है यूनिट नंबर 1, उसका जो teaching aptitude है उसके इम्पोर्टेंट जो PYQs हैं उनको एक अच्छे एक्सप्लेनेशन के साथ हम डिस्कस करेंगे। जो PYQs हैं उन्हीं की सीरीज़ को हम डिस्कस कर रहे थे पेपर 1 की। तो इसका सेकेंड पार्ट है teaching aptitude का। इससे पहले हमने डिस्कस किया था teaching aptitude का फर्स्ट पार्ट नंबर 1। अगर आपको उसको आपने नहीं देखा है, उसको आप अगर रेफर करना चाहते हैं तो आप प्लेलिस्ट में जाइए, वहाँ पर teaching aptitude की प्लेलिस्ट है, वहाँ से आप उसको वॉच आउट कर सकते हैं। तो डेली बेसिस पे जैसे मैंने आपको ऑलरेडी बताया कि आपको जो मॉर्निंग का सेशन, मॉर्निंग में आपको 8 PM in the morning, sorry 8 AM in the morning आपको पेपर 1 का एक लेक्चर मिलेगा, एक सेशन होगा जो आपका सारा PYQs base होगा। और इन the evening 7 PM आपका जो मैनेजमेंट का पेपर है, जो कॉमर्स का है, राइट, कोड नंबर 17 हो गया या कोड नंबर 18 हो गया, राइट, सॉरी कोड नंबर 8 हो गया, उसके रिगार्डिंग आपको एक बहुत ही इफेक्टिव, बहुत ही इंपॉर्टेंट आपको लेक्चर मिलेगा, आपको सेशन होगा जो आपके डोमेन स्पेसिफिक सब्जेक्ट के डिपेंड करेगा, जैसे मैनेजमेंट या कॉमर्स पे। तो इस सेशन में हम डिस्कस करेंगे teaching aptitude के बहुत ही important PYQs जिनकी बहुत ज़्यादा प्रोबेबिलिटी है, बहुत ज़्यादा चांसेस हैं कि वो क्वेश्चन रिपीट होंगे। अगर डायरेक्टली क्वेश्चन रिपीट नहीं होगा गाइज, तो कहीं ना कहीं उसी पैटर्न से अगर आपका कंसेप्ट क्लियर है तो डेफिनेटली आप क्वेश्चन मिस नहीं करोगे। सबसे पहले देखते हैं हमारा आज का क्वेश्चन रहेगा क्या रहेगा। इससे पहले अगर आपको ये लेक्चर अच्छा लग रहा हो, आपके लिए इन्फॉर्मेटिव है, तो प्लीज़ लाइक करिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। अगर आप चैनल पे नए हैं तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब करिए और साथ में जो बेल आइकन है उसको ऑन कर दीजिए, ताकि ऐसे ही आने वाले अपडेट का नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचे। तो देखते हैं सबसे पहले कौन सा क्वेश्चन है। तो आज का सबसे पहला हमारे पास क्वेश्चन है what are the elements of evaluation plan, कि जो इवेल्युएशन प्लान है उसके कौन कौन से एलिमेंट्स हैं उनके रिगार्डिंग बताना है आपको। पहला इसमें ऑप्शन है purpose, resources, analysis and authority. Select the code answer from the given below. आपको जो ऑप्शन है उनसे आपको एक आंसर फाइंड आउट करना है, आंसर को सिलेक्ट करना है जो कोड दिए गए हैं। अच्छे से क्वेश्चन को अंडरस्टैंड करना है, क्वेश्चन क्या कह रहा है एक बार आपको रिपीट कर देता हूँ। What are the elements of evaluation plan, जो इवेल्युएशन प्लान होता है उसके एलिमेंट्स क्या हैं, तो नीचे दिए गए हैं, पर्पज है, रिसोर्सेस है, एनालिसिस है या अथॉरिटी है। इसमें कौन से जो एलिमेंट्स हैं जो इवेल्युएशन प्लान के एलिमेंट्स हैं, ये आपको यहाँ पे बताना है कैसे कौन सा आंसर करेक्ट होगा, राइट।
यस, तो सबसे पहले इसका आंसर चेक करते हैं। जो इसका आंसर नंबर डी, इसका answer number D is correct. अब डी करेक्ट क्यों है? जो पर्पज है कि कोई भी जो हम इवोल्यूशन कर रहे हैं किसी प्लान का, उसमें पर्पज बहुत इंपॉर्टेंट है। पर्पज ऑफकोर्स आएगा, जो रिसोर्स है, रिसोर्सेज भी आएंगे कि आप किस प्रकार उनका जो प्लान है उसको इवेल्युएट कर रहे हैं, तो आपके पास संसाधन, आपके पास रिसोर्सेज भी होना चाहिए। अगर आपके पास रिसोर्सेज हैं, आपके पास पर्पजेज है, राइट, तो आप उस चीज़ को एनालिसिस भी करोगे, राइट, तभी तो आप उसको इवेल्युएट करोगे। ऐसा तो नहीं है कि बगैर एनालिसिस के आप कैसे उसको इवेल्युएट कर दोगे, नहीं कर सकते। तो एनालिसिस इससे पहला स्टेप है, उसके बाद आप उसको इवेल्युएट करोगे, राइट। तो अथॉरिटी तो बिल्कुल इसके कोई मैचिंग वर्ड ही नहीं है, तो ऑफकोर्स अथॉरिटी नहीं होगा, इसलिए इसका आंसर नंबर जो हो जाएगा वो डी आंसर करेक्ट हो जाएगा। 1, 2 and 3 is correct answer. Next question देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है which of the following is the key behaviour contributing the effective learning. जो इफेक्टिव लर्निंग है उसमें जो की बिहेवियर है उनका क्या कंट्रीब्यूशन है उसके रिगार्डिंग आपको बताना है। ऑप्शन ए जो है summarising what told by the student, B encouraging student to elaborate on an answer using direct and indirect questioning, right. D है जो explaining concept in a logical step by step presentation. तो क्वेश्चन इसमें आपको ऑलरेडी आंसर दिख ही गया होगा, पर क्वेश्चन आपको अच्छे से समझना है। क्वेश्चन कह रहा है कि जो इफेक्टिव टीचिंग है उसके कंट्रीब्यूशन में जो की बिहेवियर है उसका किस किस तरीके से वो कंट्रीब्यूट कर सकता है, एक इफेक्टिव टीचिंग में कौन कर सकता है की बिहेवियर। तो आपको यहाँ पे ये क्लियर होना चाहिए कि बेसिकली की बिहेवियर क्या होता है और हेल्पिंग बिहेवियर क्या होता है, राइट। की बिहेवियर के रिगार्डिंग क्वेश्चन पूछा गया है और हेल्पिंग बिहेवियर के रिगार्डिंग क्वेश्चन पूछा था, क्योंकि आपका एक प्रॉपर टॉपिक है जो यूनिट नंबर 1 है teaching aptitude में, वहां पे टॉपिक है key behaviour and helping behaviour. तो आपको पता होना चाहिए कि बेसिकली की बिहेवियर क्या होता है और हेल्पिंग बिहेवियर क्या होता है। अब क्वेश्चन पूछा गया है कि की बिहेवियर जो है वो इफेक्टिव लर्निंग में कैसे कंट्रीब्यूट कर सकता है, राइट। तो जो explaining concept in a logical step by step presentation, जब हम एक स्टेप प्रेजेंटेशन के द्वारा एक लॉजिकल वे में किसी भी कंसेप्ट को एक्सप्लेन करते हैं तो बेसिकली वो की बिहेवियर होता है। एक इफेक्टिव टीचिंग का एक की बहुत ही मुख्य बिहेवियर होता है जो हमारी इफेक्टिव टीचिंग में कंट्रीब्यूट करता है सबसे ज़्यादा। कि अगर कोई भी आप एक प्रेजेंटेशन दे रहे हैं, एक स्टेप प्रेजेंटेशन दे रहे हैं, उसमें लॉजिकल स्टेप में आप यूज़ कर रहे हो किसी कंसेप्ट को आप एक्सप्लेन करने के लिए, तो वो हमारे लिए क्या हो जाएगा, इफेक्टिव टीचिंग में एक की बिहेवियर का कंट्रीब्यूशन हो जाएगा। तो I hope आपको क्लियर हो गया होगा की बिहेवियर के रिगार्डिंग। नेक्स्ट क्वेश्चन मूव करते हैं, क्वेश्चन नंबर 28 है ये।
Which type of evaluation focus on the identification of deficiencies, right, and difficulties of the learner. एक क्वेश्चन बहुत बढ़िया है। क्वेश्चन क्या कह रहा है कि which type of evaluation जो फोकस करता है on the identification of deficiencies and difficulties of the learner. जो लर्नर की डिफिकल्टीज हैं या जो डिफिशियंसीज हैं, राइट, उनको आइडेंटिफाई करने के लिए किस किस चीज को जो इवेल्युएशन है फोकस करता है, ये क्वेश्चन पूछा गया है। तो इसमें दिया गया है summative evaluation, follow up evaluation, diagnostic evaluation या क्राइटेरियन और रेफरेंस इवेल्युएशन। तो I hope आपको जो क्वेश्चन है वो एकदम क्लियर हो गया होगा। क्वेश्चन मैं दोबारा रिपीट कर देता हूँ। क्वेश्चन क्या कह रहा है कि जो लर्नर है उसकी जो डिफिकल्टीज हैं, राइट, या जो डिफिशियंसीज हैं उनको आइडेंटिफिकेशन के लिए हम कौन से जो इवेल्युएशन है उस पर हम फोकस करते हैं। आंसर दिया गया है summative evaluation, follow up evaluation या डायग्नोस्टिक या क्राइटेरियन रेफरेंस इवेल्युएशन। ये आपको बताना है कि एक जो लर्नर है उसकी डिफिकल्टीज और जो डिफिशियंसीज है उनको कैसे आइडेंटिफाई कर सकते हैं, किस इवेल्युएशन के थ्रू। इसका करेक्ट आंसर क्या होगा, राइट, ये देखते हैं। इसका answer number C answer number correct क्यों हो जाएगा, क्योंकि डायग्नोस्टिक में क्या होता है कि जो लर्नर है उसकी जो डिफिकल्टीज है या जो डिफिशियंसीज है उनको हम आइडेंटिफिकेशन पर फोकस करते हैं, क्योंकि यहाँ पे क्या होता है बेसिकली हम प्रॉब्लम्स को फाइंड आउट करते हैं, राइट। ये समेटिव में क्या होता है, समेटिव क्या होता है, जो इवेल्युएशन होता है ये क्या होता है, एंड ऑफ the study होता है, राइट। ये जो कीवर्ड्स हैं आपको ये याद होना चाहिए, एंड the study. जब कोई आप स्टडी करते हैं तो एंड the study क्या होता है, बेसिकली ये समेटिव इवेल्युएशन होता है। ऐसे डायग्नोस्टिक क्या होता है, डायग्नोस्टिक क्या होता है कि इसमें हम इवेल्युएशन कर रहे हैं पर इसमें जो प्रॉब्लम्स हैं, राइट, उनको हम फाइंड आउट करते हैं कि जो इवेल्युएशन हुआ क्या प्रॉब्लम्स आई हैं, क्या और डिफिकल्टीज आ रही हैं, क्या और डिफिशियंसीज आ रही हैं लर्नर के लिए, उन चीज़ों को हम आइडेंटिफाई करते हैं, तो वो बेसिकली कहलाता है डायग्नोस्टिक इवेल्युएशन कहलाता है, राइट। तो आपको कीवर्ड ध्यान रखना है, जहाँ पर कोई प्रॉब्लम्स आती हैं, कोई डिफिकल्टीज आती हैं या कोई डिफिशियंसीज आती हैं, तो बेसिकली वो डायग्नोस्टिक इवेल्युएशन कहलाता है, राइट। और क्राइटेरियन और रेफरेंस इवेल्युएशन क्या होता है ये आपको कमेंट में बताना है, राइट, कमेंट करके। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम मूव करते हैं। जो क्वेश्चन नंबर 18 है वो क्या कहता है, in which method of arriving at knowledge the emphasizes on both proceeding from particular to general and from general to particular in a combined way। बहुत ही important क्वेश्चन है ये, इसको अच्छे से आप समझना है, अच्छे से हम रीड करते हैं, दोबारा रीड करते हैं। क्वेश्चन कह रहा है ऐसा कौन सा मेथड है जिसमें जो नॉलेज है, राइट, एम्फेसाइज करते हैं बोथ प्रोसीडिंग, दोनों प्रोसीडिंग पर हम नॉलेज पे एम्फेसाइज करते हैं। जो अब हम पर्टिकुलर टू जनरल जाते हैं, यानी पर्टिकुलर टू जनरल जाते हैं and from general to particular जाते हैं इन अ कंबाइंड वे। एक कंबाइंड वे में हम पर्टिकुलर से जनरल की तरफ जा रहे हैं और जनरल से हम पर्टिकुलर की तरफ जा रहे हैं। ये कौन सा मेथड होगा? ये इंडक्टिव मेथड होगा, ये डिडक्टिव मेथड होगा, ये साइंटिफिक होगा, ये एनालॉजिकल मेथड होगा। ये आपको बताना है। बहुत ही वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत ज़्यादा प्रोबेबिलिटी है, बहुत ज़्यादा चांसेस है कि ये क्वेश्चन रिपीट हो सकता है, राइट। अगर डायरेक्टली क्वेश्चन रिपीट नहीं होगा तो ये जो कंसेप्ट है ना, इंडक्टिव, डिडक्टिव, साइंटिफिक, एनालॉजिकल, इनमें इनडायरेक्टली क्वेश्चन बन सकता है। तो सारे कंसेप्ट आपको क्लियर होना चाहिए, राइट। अब इसका आंसर देखते हैं, गैस करिए कौन सा आंसर करेक्ट होगा, राइट। इसका answer number C, answer number C is correct. C correct क्यों होगा? क्योंकि इन्होंने क्या पूछा है, इन्होंने पूछा है पर्टिकुलर टू जनरल, राइट। जब हम जाते हैं पर्टिकुलर टू जनरल जाते हैं और जनरल टू पर्टिकुलर जाते हैं इन अ कंबाइंड वे, तो बेसिकली ये किस प्रकार का मेथड होता है? ये हमारा साइंटिफिक मेथड कहलाता है। जहाँ पर कंबाइंड वे में एक पर्टिकुलर टू जनरल या जनरल टू पर्टिकुलर होता है तो वो हमारा मेथड कहलाता है बेसिकली कंबाइंड, राइट। अब इंडक्टिव क्या होगा और डिडक्टिव क्या होगा? डिडक्टिव क्या होता है बेसिकली, इसको आप ध्यान रख सकते हैं। इसकी शॉर्ट फॉर्म है, बहुत अच्छी शॉर्ट फॉर्म है DGNP, ये आपको याद रखना है। और इंडक्टिव की शॉर्ट फॉर्म आप बनाएंगे, एक न्यूमोनिक्स बना लेंगे, न्यूमोनिक्स इसका होगा IPNG, ये आप बना सकते हैं, आप याद रख सकते हैं, क्योंकि इसमें कंफ्यूजन होता है जब क्वेश्चन आता है तो हम भूल जाते हैं कि पर्टिकुलर टू जनरल किस में होगा या जनरल टू पर्टिकुलर किस में होगा। इसके लिए बहुत अच्छी एक ट्रिक है और डिडक्टिव को याद करने के लिए और इंडक्टिव को याद करने के लिए। आप इसे कैसे याद करेंगे डिडक्टिव को? DGP, यानी D for deductive, G for general, P for particular. हम डिडक्टिव में क्या करते हैं, हम जनरल टू पर्टिकुलर जाते हैं, राइट, ये आपको क्लियर। जबकि इंडक्टिव क्या होता है, इसमें I for inductive और P for particular और G for general. इसमें हम क्या करते हैं, इंडक्टिव में हम फ्रॉम पर्टिकुलर टू जनरल जाते हैं, जबकि डिडक्टिव में क्या होता है, वहां पे हम जनरल टू पर्टिकुलर जाते हैं, राइट। तो I hope आपको एक क्लियर हो गया होगा कि इंडक्टिव क्या होता है, साइंटिफिक क्या होता है और डिडक्टिव मेथड क्या होता है, राइट।
नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन देखिए यहाँ पे, Gyanvani launched by IGNOU to cover the educational needs of India refer to, right? Satellite based educational TV channel, educational FM radio network, global initiative of academic networks या MOOCs, right? बहुत ही important question है ये कि क्वेश्चन कह रहा है कि जो इग्नू के द्वारा ज्ञानवाणी जो लॉन्च हुआ था वो कौन सी जो एजुकेशन नीड्स है इंडिया में उनको रेफर करता है, राइट। अब ज्ञानवाणी के रिगार्डिंग पूछा गया है, ये आपको बताना है कि ज्ञानवाणी बेसिकली इग्नू का एक इनिशिएटिव है, तो वो कौन सी एजुकेशनल नीड्स हैं उनको वो रेफर करता है इन इंडिया, राइट। इसका answer number B is correct. B correct basically क्यों होगा, क्योंकि यहाँ पे बोला गया है एजुकेशनल एफएम रेडियो नेटवर्क, तो आपको ध्यान रखना है कि जो बेसिकली ज्ञान बानी है, राइट, तो बानी माने बाणी, राइट, तो बानी किससे रिलेटेड होता है, तो जो एफएम रेडियो नेटवर्क है तो वो ज्ञान बानी से संबंधित है, वो उसको रेफर करता है, तो इसलिए इसका आंसर बी करेक्ट हो जाएगा, राइट। ऐसे ही एक इग्नू का इनिशिएटिव है ज्ञान दर्शन, राइट, ज्ञान दर्शन है और ज्ञान धारा है, राइट। तो ये दोनों इनिशिएटिव्स इग्नू के थ्रू हैं, क्योंकि दोनों तीनों इनिशिएटिव आए थे, ज्ञान वाणी आया था और ज्ञान दर्शन, राइट, एंड ज्ञान धारा, ये भी किसके इनिशिएटिव्स हैं, ये दोनों इग्नू के इनिशिएटिव्स हैं। अब आपको ये बताना है कि जो ज्ञान दर्शन है वो कौन <clears throat> किसको रेफर करता है और ज्ञान धारा है वो किसको रेफर करता है, ये आपको कमेंट करके बताना है कमेंट बॉक्स में, राइट। या जो Telegram चैनल है वहां पे आप जो आंसर है शेयर कर सकते हैं। और आपको ये भी बताना है यहाँ पे कि जो ज्ञान धारा है और जो ज्ञान वाणी और ज्ञान दर्शन है, इन ये कब कब आए थे, इनकी आपको डेट भी बतानी है, किस डेट को ये लॉन्च हुए थे, ये भी आपको, क्योंकि ऑलरेडी क्वेश्चन बन गया है कि जो इग्नू के इनिशिएटिव्स हैं ज्ञान वाणी, ज्ञान धारा, राइट, ज्ञान दर्शन, राइट, ये तीनों की आपको डेट बतानी है, किस किस डेट को ये और लॉन्च हुए थे, राइट। ये आपको कमेंट में बताना, आप हेल्प गूगल की ले सकते हैं, राइट। अब नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं, बहुत ही सिंपल एंड डायरेक्ट क्वेश्चन है, एक फैक्चुअल क्वेश्चन है। कोन ऑफ एक्सपीरियंस जो कंसेप्ट दिया गया था, कोन ऑफ एक्सपीरियंस और related to teaching learning, basically किससे रिलेटेड है, जो टीचिंग लर्निंग है उससे रिलेटेड है। बात सजेस्टेड किसके द्वारा सजेस्टेड करा गया था, John Dewey, Kilpatrick, Froebel and Edgar Dale. ये बताना आपको। जो कोन ऑफ एक्सपीरियंस है, अगर आप जो लर्निंग, आपने जो लर्निंग की टीचिंग लर्निंग है उसमें आपने देखा होगा, आपने स्टडी भी किया होगा, जो कोन ऑफ लर्निंग एक कोन की फॉर्म में जो एक्सपीरियंस होता है वो बेसिकली जो टीचिंग लर्निंग है उससे रिलेट करता है। अब उन्होंने पूछा किसने उसको सजेस्ट करा था, किसने उसको डेवलप किया था, आपको ऑथर का नाम बताना है। तो ये बेसिकली जो कोन ऑफ एक्सपीरियंस है जो एडगर डेले के द्वारा सजेस्ट करा गया था, राइट। तो इसलिए इसका answer number D is correct. तो ये आपका डायरेक्ट क्वेश्चन है, आपको पता होना चाहिए कि बेसिकली कोन ऑफ एक्सपीरियंस है वो किसके द्वारा डेवलप करा गया था, एडगर डेले। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम मूव करते हैं। जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following is social characteristics of learner. जो लर्नर है उनके सोशल कैरेक्टरिस्टिक्स कौन सा है ये आपको बताना है। Power of sensory perception, thinking abilities, power of synthesis, imagination, ability to relate oneself with others, right. अब आपको एक लर्नर का सोशल कैरेक्टरिस्टिक्स बताना है जो नीचे दिए गए हैं। Social characteristics of the learner क्या है ये आपको बताना है। बहुत ही इजी क्वेश्चन है, अगर आप क्वेश्चन अच्छे से आप पढ़ेंगे, अच्छे से इंटरप्रेट करेंगे तो डेफिनेटली इसका आप आंसर दे देंगे। क्योंकि सोशल की बात हो गई है, अगर कीवर्ड्स आपको पता है तो क्वेश्चन आप अटेम्प्ट कर सकते हैं, राइट। इसका जो आंसर नंबर डी है वो करेक्ट है। डी करेक्ट बेसिकली क्यों है, क्योंकि डी में बोला गया है ability to relate oneself with others. जो आपकी ऐसी एबिलिटी जो क्या होती है, आपकी खुद की एबिलिटी जब जो दूसरों के साथ वो रिलेट करती है तो बेसिकली एक लर्नर का वो सोशल कैरेक्टरिस्टिक्स कहलाता है, राइट। क्योंकि आपकी जो खुद की एक एबिलिटी है, जो आपकी खुद की एक एबिलिटी है वो आप किससे रिलेट कर रहे हैं, अदर लोगों से आप रिलेट कर रहे हैं सोसाइटी के अंदर, तो बेसिकली एक लर्नर का क्या है, एक सोशल कैरेक्टरिस्टिक्स कहलाएगा, राइट। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। Question number 33, which is the characteristics of formative evaluation. जो फॉर्मेटिव इवैल्यूएशन है उसका कौन सा कैरेक्टरिस्टिक्स है। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, बहुत ही डायरेक्ट क्वेश्चन है। Evaluation occurs at a terminal point, right. Evaluation is used before programming design. Evaluation relates to indicating learning outcome of teaching. Evaluation is conducted during the teaching. ये आपको पता है। अगर आपको फॉर्मेटिव इवैल्यूएशन की आपको कंसेप्ट क्लियर है कि फॉर्मेटिव इवैल्यूएशन क्या होता है, तो इस क्वेश्चन को आप बहुत अच्छे से अटेम्प्ट कर पाओगे।
इसका जो आंसर नंबर है, जो आंसर इसका डी is correct. अब डी बेसिकली करेक्ट क्यों होगा? क्योंकि जो बेसिकली फॉर्मेटिव इवेल्युएशन होता है वो क्या होता है आपका ड्यूरिंग the study होता है, राइट, ड्यूरिंग the class होता है। तो ये आपको कीवर्ड ध्यान रखना है फॉर्मेटिव के रिगार्डिंग क्या होता है बेसिकली, और during the class, right, during the class and study, ये कीवर्ड है इसका। During the class and study आपका जो इवेल्युएशन हो रहा है बेसिकली वो फॉर्मेटिव इवेल्युएशन हो रहा है। आप कैसे समझेंगे इसको कि अगर आपका कोई क्लास है, उस क्लास में जो आपके on the same time simultaneously आपका एक मूल्यांकन हो रहा है, आपका इवेल्युएशन हो रहा है, राइट, तो वो आपका फॉर्मेटिव इवेल्युएशन कहलाएगा। अब समेटिव इवेल्युएशन क्या होता है वो आपको कमेंट करके बताना है, राइट। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। क्वेश्चन नेक्स्ट कहता है which among the following is a non cognitive characteristics of learner, यानी इनमें से कौन सा जो है नॉन कॉग्निटिव जो कैरेक्टरिस्टिक्स है ऑफ एक लर्नर, एक लर्नर का इनमें कौन सा नॉन कॉग्निटिव कैरेक्टरिस्टिक्स है ये बताना है। Recalling, problem solving, identifying important sensory inputs, believing what is true, ये आपको बताना है कि कौन सा नॉन कॉग्निटिव है, ये आपको ध्यान रखना है। इन्होंने कॉग्निटिव नहीं पूछा है, इन्होंने पूछा है नॉन कॉग्निटिव, राइट। तो इसमें रिकॉलिंग ऑफकोर्स होगा क्योंकि ये तो आपका कॉग्निटिव होता है, प्रॉब्लम सॉल्विंग कॉग्निटिव है, आइडेंटिफाइंग इंपॉर्टेंट सेंसरी इनपुट्स ये भी आपका क्या है, कॉग्निटिव है, राइट। जबकि जो डी है वो आपका नॉन कॉग्निटिव है, इसलिए इसका आंसर नंबर जो है वो डी करेक्ट हो जाएगा, राइट, क्योंकि बिलीविंग what is true यानी क्या सही है उसमें आप बिलीव करते हैं, राइट, तो वो बेसिकली क्या होता है वो आपका नॉन कॉग्निटिव है, राइट। तो आंसर नंबर जो 35, सॉरी क्वेश्चन नंबर 35 है उसको देखते हैं। The field of study which uses role playing, right, simulation, self evaluation as strategies for adult learner is known as pedagogy, anthropology, andragogy या साइकोलॉजी। ये आपको बताना है। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। जो अडल्ट लर्नर है, राइट, उसका जो सेल्फ इवेल्युएशन होता है, उसका सिमुलेशन हो रहा है या रोल प्लेइंग हो रहा है, तो किस प्रकार की स्टडी कहलाएगी है ये आपको बताना है। पेडागॉजी होगा, एंथ्रोपोलॉजी और एंड्रोगॉजी या साइकोलॉजी, राइट। तो ये जो एंड्रोगोजी होती है बेसिकली ये होती है, ये क्या होती है, जो हम रोल प्लेइंग करते हैं, सिमुलेशन कर रहे हैं या सेल्फ इवेल्युएशन कर रहे हैं एज अ स्ट्रेटजीज, राइट, एक अडल्ट लर्नर के लिए, तो ये एंड्रोगोजी होती है। आपको ध्यान होना चाहिए, आपको आगे भी ध्यान रखना है कि एंड्रोगोजी, राइट, इसलिए इसका answer B is correct. Next question है, in a classroom content produced from a specific user will lead to personality development, content filtering, personalization और जनरल एकेडमिक इंटीग्रेशन, राइट। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। एक क्लासरूम के अंदर जो कंटेंट होते हैं वो प्रोड्यूस होते हैं एक स्पेसिफिक यूजर के लिए, एक स्पेसिफिक यूजर के लिए एक क्लासरूम के अंदर कंटेंट को प्रोड्यूस करा जाता है, तो यूजर जो है वो किस चीज को लीड करेगा, पर्सनालिटी डेवलपमेंट को, कंटेंट फिल्टरिंग के लिए या पर्सनलाइजेशन के लिए या जनरल एकेडमिक इंटीग्रेशन के लिए। इसका जो answer number C is correct, क्योंकि ये क्या बेसिकली होगा, इन्होंने पूछा है स्पेसिफिक यूजर, एक स्पेसिफिक यूजर के लिए कंटेंट प्रोड्यूस करना, किस एक यूजर किस चीज को लीड करेगा, पर्सनलाइजेशन, ये बेसिकली प्रोसेस कहलाएगा पर्सनलाइजेशन, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। For organizing an effective teaching learning system, which of the following combination of statements would reflect the most appropriate concern? Select from the code to indicate your answer. आपको आंसर देना है। और determining what will be the intended learning outcomes, deciding as to what strategy and tactics will be used, formally approving the academic qualification of teachers, determining the evaluation tools to be used, deciding the size of classroom, assessing the prior academic experience of the learner, right? ये आपको बताना है, काफी important क्वेश्चन है ये। इसका आंसर चेक करते हैं। आंसर नंबर जो है वो इसका डी करेक्ट है, राइट। अब डी करेक्ट क्यों है, क्योंकि जो इसमें क्या है, जो पहला है determining what will be the intended learning outcomes, ये आपको डिटरमाइन करना पड़ेगा, राइट। एंड जो 3 है formally approving the academic qualification of teachers, जो एक टीचर है उसकी एकेडमिक क्वालिफिकेशन क्या है उसको आपको फॉर्मली अप्रूव करना पड़ेगा। और यहाँ पर जो 4 है determining the evaluation tool to be used, आप किन किन जो टूल्स हैं उनको यूज करना है एज अ इवेल्युएशन के लिए। और फिफ्थ है deciding the size of classroom, classroom का साइज क्या है वो भी आपको डिसाइड करना है टीचिंग लर्निंग एक अच्छे टीचिंग लर्निंग सिस्टम को ऑर्गेनाइज करने के लिए, राइट। क्योंकि अगर आपके पास ये जो है 1, 3 एंड 4, 5, अगर आपके पास ये जो है अच्छे से आप ऑर्गेनाइज कर रहे हो तो डेफिनेटली जो आपकी टीचिंग लर्निंग सिस्टम है वो बहुत ही इफेक्टिव होगा। Question number next, From the following और list of learners characteristics identify those which will be helpful in ensuring effectiveness of teaching, right? Select your answer from the quotes. क्या क्वेश्चन कह रहा है? From the following list of learners, जो लर्नर्स की एक नीचे लिस्ट दी गई है उनके कैरेक्टरिस्टिक्स हैं जो आइडेंटिफाई करते हैं कि जो एक बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होंगे इंश्योर करने के लिए और जो टीचिंग की इफेक्टिवनेस को, टीचिंग की जो इफेक्टिवनेस है उसको इंश्योर करने के लिए किस कौन कौन से हेल्पफुल होंगे। Extent to which a learner obey the school rules, learner level of motivation, feeling of learners toward the social system और learners interest in sports and games, prior experience of learner, interpersonal relation of learners, right. इसका आंसर देखते हैं। इसका आंसर नंबर जो है वो ए करेक्ट है, क्योंकि बेसिकली क्या है, एक जो लर्नर के कैरेक्टरिस्टिक्स हैं वो किस चीज़ को आइडेंटिफाई करते हैं एक इफेक्टिव टीचिंग के लिए इंश्योर करने के लिए कि यहाँ पे क्या है जो लर्नर्स का लेवल ऑफ मोटिवेशन क्या है ये आपको करेगा, राइट। और यहाँ पे प्रायर एक्सपीरियंस ऑफ लर्नर, जो लर्नर का प्रॉपर एक्सपीरियंस क्या है, उनकी प्रायोरिटीज क्या है एक्सपीरियंस की, राइट। और जो आपका 6 है इंटरपर्सनल रिलेशन ऑफ लर्नर्स, जो लर्नर का इंटरपर्सनल रिलेशन क्या है वो भी आपको बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा एक इफेक्टिव टीचिंग के लिए, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम मूव करते हैं। Which one of the following sets of statements best describe the nature and objective of teaching, right? Indicate your answer by selecting from the quotes. Or teaching and learning are integrally related. There is no difference between teaching and training. Concern of all teaching is to ensure some kind of transformation in students. Good teaching is formal in nature. A teacher is a superior person. Teaching is social act, whereas learning is a personal act. Right? Question क्या कह रहा है, which of the following sets of statement, जो नीचे स्टेटमेंट दिए गए हैं जो सबसे ज़्यादा डिस्क्राइब करते हैं टीचिंग के ऑब्जेक्टिव्स को और नेचर को, राइट। तो क्या करेंगे यहाँ पे, इसका आंसर चेक करते हैं। आंसर जो ए है वो बिल्कुल करेक्ट है। अब आंसर ए करेक्ट क्यों हो जाएगा, क्योंकि teaching and learning are integrally related, बिल्कुल बात सही है। जो टीचर है, टीचिंग है या जो लर्निंग है वो इंटीग्रली या इंटीग्रेशन एक आपस में रिलेट करता है, राइट। और जो यहाँ पे concern for of all teaching is to ensure kind of transformational in students, बिल्कुल बात सही है। जो टीचिंग है वो इंश्योर करती है कि जो स्टूडेंट के अंदर ट्रांसफॉर्मेशनल होते हैं उनको ये इंश्योर करती है, राइट।
फिर क्या होता है यहाँ पर जो ये ऑब्जेक्टिव होता है बेसिकली, और जो teaching is a social act, कि टीचिंग क्या है, एक सोशल एक्ट है, जबकि लर्निंग क्या है वो एक पर्सनल एक्ट। ये भी आपको ध्यान रखना है कि जो टीचिंग क्या है बेसिकली सोशल एक्ट होता है, आप सोसाइटी के लिए होता है, जबकि लर्निंग क्या होती है वो बेसिकली आपका एक पर्सनल एक्ट होता है, राइट। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है from the list of evaluation procedures given below identify those which will be called formative evaluation, right। यानी जो फॉर्मेटिव इवेल्युएशन क्या है उसको आपको आइडेंटिफाई करना है। Indicates your answer by choosing from the codes, नीचे कोड दिए गए हैं उनसे आपको आंसर को चूज करना है। A teacher awards grades to students after having transacted the course work during interaction with the student in the classroom. The teacher provide corrective feedback or teacher gives marks to student on a unit test. The teacher clarify the doubts of student in a class itself, and the overall performance of a student is reported to parents at every or 3 month interval, right? और 6 कहता है the learners motivation is raised by the teaching through a question answer session. ये आपको बताना है जो फॉर्मेटिव इवेल्युएशन है कौन कौन से जो नीचे आप प्रोसीजर दिए गए हैं वो आइडेंटिफाई करते हैं, किसको आइडेंटिफाई करते हैं आप फॉर्मेटिव इवेल्युएशन को, राइट। ये आपको बताना है। इसका आंसर चेक करते हैं। जो आंसर है बेसिकली इसका बी करेक्ट है। अब इसका आंसर बी करेक्ट क्यों है ये आप देखना है, क्योंकि जो बी में क्या बोला गया है, जो सेकंड है during interaction with students in a classroom, बिल्कुल एक क्लियर है कि फॉर्मेटिव इवेल्युएशन क्या होता है कि जो ड्यूरिंग इंटरेक्शन या during your study in a classroom, right, with the student the teacher provides collective feedback. ये बिल्कुल बात सही है, ये आपका आ जाएगा, राइट। अब देखिए यहाँ पे आप एलिमिनेट कर सकते हैं कि ये वाले इसमें नहीं है, 2 है, राइट। अगर आपको कंफ्यूज आप हो रहे हैं, आपको प्रॉपर आंसर नहीं आ रहा है, तो वहाँ पे आप जो एलिमिनेशन मेथड है उसको आप यूज कर सकते हैं और थोड़ा सेंस ऑफ ह्यूमर लगा के थोड़ा टाइम दे के आप क्वेश्चन को अच्छे से अटेम्प्ट कर सकते हैं, राइट। The teacher और gives marks to the student on unit, इसका तो कोई मतलब ही नहीं, तो बिल्कुल भी नहीं आएगा। आप जैसे यहाँ पे भी है और 3, तो यहाँ आप आराम से आपका बी आंसर निकल के आ जाएगा। The teacher clarify the doubts of students in a class itself, बिल्कुल बात सही है, जो टीचर जो है वो एक क्लासरूम में स्टूडेंट्स के डाउट्स को क्लैरिफाई करता है, तो ये आ जाएगा, right. The overall performance of students is reported to the parent at every 3 months interval, ये तो बिल्कुल ही मतलब ही नहीं बनता इस चीज़ के, तो आ ही नहीं सकता।
Learners motivation is raised by the teaching through a question answer session. ये बिल्कुल बात सही है, जो लर्नर होता है उसका मोटिवेशन क्यों बढ़ता है, कैसे बढ़ेगा, जब आप क्वेश्चन आंसर सेशन लेके आओगे उससे जो लर्नर्स हैं उनका मोटिवेशन बढ़ेगा। जैसे जो हमारे साथ लर्नर्स हैं उनका मोटिवेशन कैसे बढ़ेगा UGC NET exam crack करने के लिए, अगर उनके साथ क्या होगा, जो क्वेश्चन आंसर सेशन करेंगे तो उनका डेफिनेटली मोटिवेशन बढ़ेगा। तो इसलिए क्या है, ये फॉर्मेटिव इवेल्युएशन हो रहा है, राइट। तो आप अच्छे से इसको देखिए, अपने आप से रिलेट करिए, बहुत अच्छा एग्जाम्पल है, राइट। जो क्वेश्चन आंसर सेशन है वो किस प्रकार का एक लर्नर्स को मोटिवेट करता है, क्योंकि उसके अंदर कॉन्फिडेंस आता है और एक वो फॉर्मेटिव इवेल्युएशन होता है, ना कि वो समेटिव होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है बेसिकली यहाँ पे असर्शन और रीजन दिए गए हैं। असर्शन क्या कह रहा है, all teaching should aim at ensuring और लर्निंग, यानी सारी जो टीचिंग्स होती हैं बेसिकली उनका एम क्या होना चाहिए कि टीचिंग को सॉरी लर्निंग को इंश्योर करना होना चाहिए। ये जो रीजन कह रहा है ऑल लर्निंग और रिजल्ट्स फ्रॉम टीचिंग, यानी जितनी भी जो लर्निंग्स होती हैं वो कहाँ से आती हैं, वो क्या टीचिंग से आती हैं, ये कह रहा है रीजन। अब इसका आंसर क्या है, choose the correct answer from the following code. <clears throat> A is true but B is false, but R is false. A is true but R is true, sorry A is false but R is true. Both A and R are true but R is the correct explanation of A, right. जबकि जो D कहता है, जो लास्ट ऑप्शन है, both A and R true but R is not the right and correct explanation of A, right. ये बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है कि जो आप रीजन देखेंगे और लर्निंग रिजल्ट्स फ्रॉम टीचिंग, ऐसा तो नहीं है कि जितनी भी आप लर्निंग्स होती हैं वो सारी टीचिंग के थ्रू होती हैं, ऐसा कोई जरूरी नहीं। तो ये आपका जो है वो बिल्कुल जो रीजन है वो बिल्कुल क्या है आपका गलत है, तो ये आंसर इसका करेक्ट हो जाएगा। जबकि सारी टीचिंग का एम क्या होता है, ये इंश्योरिंग करना या उसको लर्निंग करना हर एक टीचिंग का बेसिकली एम होता है, राइट। तो इसका आंसर जो ए है वो करेक्ट हो जाएगा। ये हमारा लास्ट क्वेश्चन है आज के सेशन का। क्वेश्चन नंबर 43 क्या कह रहा है, in the two list given below, दो लिस्ट दी गई है, list 1 indicate method of teaching, और जबकि जो लिस्ट 2 है वो क्या करती है, basic requirement for a success and effectiveness, right. अब यहाँ पे क्या कह रहा है, match the two list and indicate your answer by choosing from the, आपको मैच मैच करना है लिस्ट 1 लिस्ट 2 के साथ। जो लिस्ट 1 है वो मेथड्स ऑफ टीचिंग है, जबकि जो लिस्ट 2 है वो क्या है, बेसिक रिक्वायरमेंट है सक्सेस के लिए या इफेक्टिवनेस के लिए एक बेसिक रिक्वायरमेंट है। जो टीचिंग ऑफ मेथड्स क्या है उसमें आपकी लेक्चरिंग आती है और discussion in group, brainstorming, program instructional procedure. अब इसकी रिक्वायरमेंट क्या है, बेसिक रिक्वायरमेंट क्या है, वो कहता है यहाँ पे small step presentation with feedback provided, production of large number of ideas, content delivery in a lucid language, use of teaching aids, themes based interacting among participants, right. ये आपको इस लिस्ट 1 के साथ लिस्ट 1 है उसको लिस्ट 2 के साथ मैच करना है। आप कैसे मैच करेंगे इसका आंसर ऑलरेडी आपने हमने आपको बता देख लिया आपने। जो इसका आंसर है, आंसर ए आपका करेक्ट हो जाएगा। आंसर जो ए है वो करेक्ट क्यों हो जाएगा, उसके अंदर देखिए आप मैच करते हैं कि बेसिकली आपकी जो लेक्चरिंग है, लेक्चरिंग क्या होता है ये आपको यहाँ पर करना है। Content delivery in a lucid language. आपकी लेक्चरिंग क्या होती है, जो आपका कंटेंट है उसकी आप डिलीवरी कर रहे हो बहुत ही लूसिड, बहुत ही इफेक्टिव लैंग्वेज में, बहुत ही एक इजी लैंग्वेज में, इफेक्टिव लैंग्वेज में आप अपने कंटेंट की डिलीवरी कर रहे हो। तो बेसिकली क्या हो रहा है, ये आपकी लेक्चरिंग हो रही है। जैसे हम लोग अभी लेक्चर ले रहे हैं तो ये क्या है, एक लेक्चरिंग है। इसमें क्या कर रहे हैं, जो हमारे पास कंटेंट है उनकी हम डिलीवरी कर रहे हैं एक बहुत ही स्मूथली, बहुत ही इफेक्टिव, बहुत ही कहते हैं एक इजी लैंग्वेज में हम डिलीवर कर रहे हैं। तो बेसिकली ये लेक्चरिंग हो जाएगा। जबकि डिस्कशन इन अ ग्रुप, जब हम ग्रुप में डिस्कशन करते हैं तो वो बेसिकली क्या होगा, ये आपका रिलेट करेगा, बी जो है आपका फिफ्थ से रिलेट करेगा। Theme based interaction among participant, जो पार्टिसिपेंट्स हैं उनके बीच क्या है, एक इंटरेक्शन होना चाहिए। कैसा इंटरेक्शन होना चाहिए, और थीम बेस्ड जो इंटरेक्शन है वो क्या होता है, डिस्कशन इन ग्रुप होता है। फिर ब्रेन स्टॉर्मिंग होता है। ब्रेन स्टॉर्मिंग ऐसा एक सेशन होती है, एक ऐसा मीटिंग कह सकते हो जहाँ पे सारे लोग फ्री होते हैं अपने एक पर्टिकुलर जो प्रॉब्लम है उसके जो सॉल्यूशंस देने के लिए, राइट। आप जरूरी ये नहीं कि आप सॉल्यूशन जो दे रहे हो वो बिल्कुल सही है गलत है, आप आइडियाज दीजिए। जहाँ पर नंबर ऑफ आइडियाज जनरेट होते हैं वो बेसिकली हमारी ब्रेन स्टॉर्मिंग कहलाती है। तो ये जो है 2 से मैच कर जाएगा, production of large number of ideas, जहाँ पर लार्ज नंबर ऑफ आइडियाज निकलते हैं तो वो बेसिकली हमारी ब्रेन स्टॉर्मिंग कहलाती है, राइट।
जो इसके लास्ट में मैच करेंगे डी, प्रोग्राम इंस्ट्रक्शनल प्रोसीजर। तो जो प्रोग्राम इंस्ट्रक्शनल प्रोसीजर होता है बेसिकली वो किससे मैच करेगा, जो लिस्ट 1 है उससे मैच कर जाएगा, small step presentation with a feedback provided. जब हम जो एक फीडबैक प्रोवाइड करते हैं और छोटे छोटे स्टेप्स की जो प्रेजेंटेशन देके, तो बेसिकली वो क्या होता है, एक प्रोग्राम इंस्ट्रक्शनल प्रोसीजर होता है, राइट। तो इसको आप इस प्रकार मैच कर सकते हैं। अगर आपको इसमें एक भी टीचिंग मेथड आता है, राइट, तो उससे आप एलिमिनेशन टेक्निक यूज कर सकते हैं और आप आराम से पूरा क्वेश्चन सही से अटेम्प्ट कर सकते हैं, राइट। तो गाइज आज का जो हमारा सेशन है लर्नर्स वो ओवर हो गया है, राइट। इसमें हमने ऑलमोस्ट 20 क्वेश्चन कवर करे हैं जो टीचिंग एप्टीट्यूड्स के हैं। जो हमारा नेक्स्ट हमारा सेक्शन होगा, जो हमारा नेक्स्ट लेक्चर होगा वो बेसिकली हमारा हायर एजुकेशन पे होगा, क्योंकि काफ़ी स्टूडेंट्स की डिमांड आ रही थी कि सर जो हायर एजुकेशन है उसके PYQ कराइए, राइट। तो जो हमारा कल का जो सेशन होगा नेक्स्ट, उसमें हम हायर एजुकेशन के बहुत ही इंपॉर्टेंट जो PYQs हैं उनका हम एक्सप्लेनेशन देखेंगे, राइट। तो गाइज अगर आपको ये सेशन अच्छा लगा हो तो सेशन को लाइक करिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, और जैसे हमने बोला कि आप चैनल सब्सक्राइब करिए और साथ में जो बेल आइकन है उसको ऑन कर दीजिए ताकि आपके पास रेगुलरली बेसिस पे अपडेट्स आते रहें। Thank you, have a nice day, thank you.